Hello friends, कैसे हो आप लोग? I hope सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप अपनी तैयारी को भी भूत अच्छे से बखुबी कर रहे होंगे दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Reserve Bank of India की Reserve Bank of India की तरफ से वेकेंसी आई हुई है यानि की वेकेंसी आई नहीं है दोस्तो आने वाली है तो इसके उपर मैंने पहले ही वीडियो बना दिया है आपको ताकि वेकेंसी जैसे ही आए क्योंकि 4-5 दिन का टाइम मिलेगा आपको फॉर्म बनने का तो पहले से ही तईयार रहीगा ताकि आप फॉर्म को जल्दी से सबसे पहले अपलाई कर पाएं देखिएगा दोस्तों सबसे पहले हम ऑफिसियल नॉटिफिकेशन इसका नहीं आया है पहले ही मैं आपको बता दूँ official notification आने से पहले आपको मैंने video बना के दे दे रहा हूँ ताकि जैसे official notification आए तो आप एकदम से form को भर पाओ क्योंकि बहुत ही जल्दी इसका paper होने वाला है तो Reserve Bank of India की official website के link description में मैं दे दूँगा इसी site पे जाके आपने form को fill करना है चली हम चलते हैं मैं किस आधार पर ये vacancy आपको बताने वाला हूँ तो चली चलते हैं हम जल्दी से और जानेंगे मैं किस आधार पर आपको ये vacancy बता रहा हूँ देखीगा newspaper के according ये cutting मैंने ली है और ये cutting बहुत जादा viral हो रही है दोस्तो क्यूंकि इसमें vacancy आने वाली है भारती reserve bank services board मॉंबई की तरफ से ठीक है क्यूंकि इसका headquarters ही मॉंबई में है तो आप website को visit करते रहेगा दोस्तो क्यूंकि देखीगा इसमें जो post हैं आपको दिखाई दे रही हूँ लगवग लगवग उन्तीस post हैं इसमें विदी अधिकारी की भी यह प्रवंदक की और सायक प्रवंदक की और सायक प्रवंदक सिष्टा चारों सुरक्चा में भी पांच post आई हुई है देखीगा यहां पर इसके बाद में लिखा हुआ है जो देट आपके पास दिये हैं उन्हें 23 फरवरी 2021 से 10 मार 2021 तक ही आप फॉर्म को अप्लाई कर पाओगे और 10 अपरेल 2021 को इसका लिखित पेपर होगा तो जल्दी से तयार हो जाईगा दोस्तो जिन इस्ट्रेंश को भी RBI में काम करना है आई होप सारी बातें समझ गए होंगे वेट करिएगा थोड़ा क्योंकि ओफिसल नोटिफिकेशन नहीं आया है ओफिसल नोटिफिकेशन आते ही मैं एक और वीडियो आपके लिए बनाऊँगा लेकिन आप तयार रहेगा इस फर्म को बनने के लिए चलिए मिलते हैं दोस्तों नेक्स वीडियो में तब तक के लिए आप अपनी घरों में सुरक्षित रहेगा और आपने तयारी को बिल्कुल बरकरार करते बरकरार रखिएगा क्योंकि कभी भी पेपर हो सकता है और अच्छे से फॉर्म को अच्छे से पेपर को दीजीगा औ और शिलेक्शन लीजीगा चलिए बाइबाइबाइब टेक केर